हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोगों ने C B S E private candidate का फॉर्म फिल किया हुआ है, आप किसी भी कैटेगरी में फॉर्म फिल किए होंगे जैसे कंपार्टमेंट इंप्रूवमेंट या फेलियर या एडिशनल सब्जेक्ट्स के लिए, और आप क्लास ट्वेल्थ में हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आप किसी न किसी एंट्रेंस एग्जाम्स का भी फॉर्म फिल करोगे। तो फॉर्म फिल करते समय किस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, जैसे अगर जे ई का फॉर्म फिल कर रहे हो या नीट का या क्लैट का या किसी और चीज़ का, तो आप लोग को क्या चीज़ों का खास ध्यान रखना है, जैसे किन गलतियों को नहीं करना है फॉर्म फिल करते समय, उस पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले इंप्रूवमेंट वाले स्टूडेंट जो गलतियां करते हैं उसको मैं बताता हूं और कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। तो जैसे आप सीबीएसई में क्लास ट्वेल्थ में थे, आपका परसेंटेज का लो हो गया एंड आपने इंप्रूवमेंट के लिए फॉर्म फिल कर दिया। तो जब आप एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए फॉर्म अप्लाई करोगे तो उस समय आप लोगों को भूल से अपीयरिंग में नहीं जाना है, आपको पास कैंडिडेट ही यूज़ करोगे, ठीक है। बट आपने इस जो आपका स्टेट कोड है वो भी आपका चेंज नहीं होगा, जो पहली बार आप बोर्ड एग्जाम दिए थे वही रहेगा। तो खासकर स्टूडेंट्स यही गलती कर देते हैं कि उन्होंने जैसे मान लो कि उन्होंने दिया एग्जाम्स उत्तर प्रदेश से एंड दिल्ली में अपना इम्प्रूवमेंट का एग्जाम दे रहे हैं सीबीएसई बोर्ड से, तो वो सोचते हैं कि हमारा अब जो स्टेट ऑफ कोड है वो दिल्ली लग जाएगा। वो ऐसा नहीं है, आपका उत्तर प्रदेश ही रहेगा, ठीक है। तो जो आपका बेस होता है पहली बार जो यहाँ पे आपने क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिया हुआ है वो रहेगा इंप्रूवमेंट स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपने C B S E private candidate का फॉर्म फिल किया हुआ है और आप जो है फेलियर में हो और या कंपार्टमेंट में हो, तो आप लोग को जो फॉर्म फिल करना है वो हमेशा के हमेशा अपीयरिंग में डालना होता है। अपीयरिंग में डालोगे और वहाँ पे जो मेन प्रॉब्लम देखी जाती है वो होता है कि आपका स्कूल का नाम क्या लिखोगे और एड्रेस, ठीक है। तो जो फेलियर और कंपार्टमेंट स्टूडेंट्स के लिए स्कूल का नाम होता है सीबीएसई प्राइवेट, और आपका जो एड्रेस उसमें डालते हैं वो आपका घर का एड्रेस लिख सकते हो, वही आपका हमेशा से यूटिलाइज होता है, ठीक है। इवन इंप्रूवमेंट स्टूडेंट जो है अपना जो पहली बार बोर्ड एग्जाम दिए थे उसी स्कूल का नाम डालना है, वही रोल नंबर डालना है कोई भी फॉर्म फिल करते समय। हाँ, ये बात है कि अगर आप जो इस समय अपना बोर्ड एग्जाम दोगे दोबारा, उसमें जो है इंप्रूवमेंट दे रहे हो या फेलियर, उसमें रोल नंबर नया आएगा, ठीक है। तो आप इंप्रूवमेंट में हो तो वो केवल उसी टाइम यूटिलाइज होता है जब आप फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाते हो, पहले उसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है। तो इन तीन गलतियों को बिल्कुल नहीं करना, खासकर ये कि आपका अगर इंप्रूवमेंट में हो तो स्टेट ऑफ कोड आपका बेस वाला रहेगा जो पहली बार एग्जाम दिया था, और सीबीएसई प्राइवेट और उसमें हो तब भी वही सेम रहता है, क्योंकि उसमें जब एड्रेस वेरिफिकेशन पहली बार वहीं पे हुआ होता है, ठीक है। तो आपका स्टेट ऑफ कोड वो चेंज नहीं होता है। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखना है कि आपका होम एड्रेस जो है केवल सीबीएसई के जो कैंडिडेट हैं, जैसे आपका फेलियर में अप्लाई किया या कंपार्टमेंट में, वो अपना होम एड्रेस डालेंगे, बाकी जो है और स्कूल का नाम में सीबीएसई प्राइवेट, बाकी जो आपने इंप्रूवमेंट में डाल रखा है तो आपका जो होम एड्रेस मतलब स्कूल का नाम और एड्रेस जो होगा वो आपका बेस वाला रहेगा जो पहले बार बोर्ड एग्जाम दिया था। और तीसरी चीज़ ये कि आप जब होम एड्रेस डाल रहे हो तो पिन कोड आपका घर का रहेगा जब उसमें एड्रेस डालते हैं, तो अगर आप इम्प्रूवमेंट में हो तो आपका जो पिन कोड रहेगा वो स्कूल वाले एड्रेस का ही रहेगा, ठीक है।
तो इन सब चीज़ों का खास ध्यान रखना था। अगर आप सीबीएसई पत्राचार में अपने अप्लाई किया है, पत्राचार विद्यालय से हैं आप, तो आपको अपीयरिंग में ही डालना है और इस समय पे आपको जो स्कूल का नाम लिखना है सीबीएसई पत्राचार लिखना है और एड्रेस जो है आप पत्राचार के सेंटर का लिख सकते हो। ठीक है, होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई भी डाउट्स है आपकी फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड या कुछ और भी, तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो या Instagram पे रीच कर सकते हो। Thank you so much.